Cathode ray oscilloscope है क्या, इसका फंक्शन क्या है? बेसिकली हमारे पास AC करंट जो होता है, फॉर एग्जांपल ये एक सर्किट है, ठीक है। AC current basically alternating current होता है जो कि हमारे घरों में आता है, ठीक है। वो डीसी करंट यानी कि एक बैटरी जिस तरह करंट देती है उस तरह का नहीं होता, वो बेसिकली फ्लक्चुएट करता है, ठीक है। अगर मैं इसका स्विच ऑन करता हूँ, ठीक है, तो आपको बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि ये बल्ब जो है ये कॉन्टीन्यूसली ऑन है, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसकी फ्रिक्वेंसी ये प्ले, ठीक है, आपको ये फ्लक्चुएट करता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। उसकी वजह क्या है, बेसिकली इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो इस वक्त टू हर्ट्ज़ पे है, ठीक है। अब आपको बज़ाहिर लग रहा है कि ये कॉन्टीन्यूसली चल रहा है। अक्सर आपने कैमरे में कोई बल्ब देखो, ठीक है, जो कि आपके घर की सप्लाई के साथ चल रहा है, तो वो भी फ्लक्चुएट करता हुआ नजर आएगा। उसका क्या मसला होता है कि आपके कैमरे का फ्रेम रेट और जो फ्रीक्वेंसी AC करंट की होती है वो आपस में ओवरलैप कर रही होती हैं। खैर हमारे पास जो AC करंट होता है उसका अगर हम फंक्शन ड्रॉ करें, ठीक है, अगर मैं उसका चार्ट ड्रॉ करूँ, ये मेरे पास एक cathode ray oscilloscope कह लो कि एक वोल्ट मीटर है, तो ये मुझे इसका ग्राफ बताएगा। तो बेसिकली हमारे पास जो AC करंट होता है वो इस तरह से फ्लक्चुएट कर रहा होता है अबाउट ज़ीरो वोल्ट, ठीक है। वो मैक्सिमम पॉजिटिव फिफ्टी तक जाता है, मिनिमम वो नेगेटिव फिफ्टी तक जा रहा है यहाँ पे तकरीबन। तो बेसिकली इस तरह से फ्लक्चुएट करता है। अब इस ग्राफ को देखने के लिए कि इसका फंक्शन क्या है, बेसिकली ये इसका फंक्शन है कि ये किस तरह से ऊपर नीचे हो रहा है, इसको हम देखने के लिए CRO यूज़ करते हैं। बेसिकली ये एक वर्चुअल CRO मैं आपको इस वक्त दिखा रहा हूँ। तो CRO काम कैसे करती है, वो किस तरह से ये फंक्शन, ये ग्राफ प्लॉट करती है, हम इसमें वो देखेंगे कि CRO का बेसिकली फंक्शन क्या है, वो किस तरह से चलती है। तो हमारे पास जो CRO है कुछ इस तरह की है, ठीक है, एक टॉर्च टाइप उसका स्ट्रक्चर कह लो कि यहाँ पे है, ठीक है। उसके एक साइड में हमारे पास क्या होता है, एक फिल्म होती है जिसे हम फ्लोरेसेंट फिल्म कहते हैं, ठीक है। और दूसरी तरफ हमारे पास क्या होता है, एक हीटिंग फिलामेंट है, ठीक है। हीटिंग फिलामेंट जैसे कि नाम जाहिर कर रहा है, इसका मकसद क्या है, हीट अप करना किसी चीज़ को। अब ये किस चीज़ को हीट अप कर रहा है, ये बेसिकली एक कैथोड ट्यूब होती है उसको ये हीट अप कर रहा होता है। अब उसको हीट अप ये क्यों करता है, जैसे ही ये उसको हीट अप करता है, ये cathode ray क्या करती है, ये इलेक्ट्रॉन्स एमिट करती है, जो कि इलेक्ट्रॉन्स सामने वाली स्क्रीन पे जब भी जाके स्ट्राइक करते हैं तो हमें फ्लोरेसेंस यानी कि हमें उनकी चमक, उनकी रोशनी नज़र आती है, ठीक हो गया। तो बेसिकली ये हमारा स्ट्रक्चर है, ठीक है, कि हमारे इलेक्ट्रॉन्स का सोर्स ये है जिसमें फिलामेंट और कैथोड दोनों मिलके आते हैं। अब हमें सामने स्क्रीन पे बेसिकली हमें डॉट्स की शक्ल में नहीं नज़र आ रही, हमें एक ब्राइट स्क्रीन नज़र आ रही है। अब हम चाहते हैं कि हम इसकी ब्राइटनेस को कंट्रोल करें, यानी कि हम ये चाह रहे हैं कि कितने इलेक्ट्रॉन्स इसको जाके स्ट्राइक करेंगे, हम उनको कंट्रोल करना चाह रहे हैं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम एक ग्रिड इंस्टॉल करते हैं। अब ये ग्रिड क्या करती है, इस ग्रिड पे जो चार्ज होता है वो अपोजिट टू कैथो कैथोड होता है, यानी कि इस पर पॉजिटिव चार्ज होता है। अब इस पर पॉजिटिव चार्ज है, इलेक्ट्रॉन्स एमिट कर रहे हैं जो कि नेगेटिव चार्ज के हैं, <clears throat> तो इस पर जितना ज़्यादा पोटेंशियल यानी कि जितना ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा उतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचेगा, तो हमारे पास स्क्रीन पे उतने कम इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, और जितना इस पे चार्ज कम होगा उतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स आएंगे। तो हमारे पास जो सिनेरियो होगा वो बेसिकली हम जो इसकी ब्राइटनेस है उसको कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है, with the help of a grid. Grid क्या होती है? बेसिकली हमारे पास एक पॉजिटिवली चार्ज ग्रिड होती है, ठीक है, एनोड इसको आप कह सकते हो एक तरह से। तो फिलहाल जो हमारे पास अभी अगर हम स्क्रीन पे देखें तो हमारे पास पूरी स्क्रीन पे इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं, जबकि हम चाह रहे हैं कि हमें एक सिंगल पॉइंट पे जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं ये कन्वर्ज हो, हमें एक बीम की शक्ल में इलेक्ट्रॉन्स चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हम एनोड्स की हेल्प लेते हैं, ठीक है। एनोड्स के हमारे पास बेसिकली हम तीन एनोड्स यूज़ करते हैं। इन एनोड्स के दो काम हैं, एक काम है इनका फोकस करना ताकि एक सिंगल पॉइंट पे जाके स्ट्राइक करें ऑन दी फ्लोरेसेंट स्क्रीन। दूसरा काम यह है कि वो इन इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेलरेट करें, ठीक हो गया। तो इनके दो फंक्शंस हैं। आपकी बुक में बस वो ये बताता है कि ये दो फंक्शंस हैं इनके, लेकिन वो ये नहीं बताता कि इन तीन एनोड्स में से कौन से एनोड्स हैं वो एक्सेलरेट कर रहे हैं और कौन से फोकस कर रहे हैं। तो बेसिकली हमारे पास जो ये एनोड है और ये एनोड है, इनका काम है एक्सेलरेट करना, और जो हमारे पास ये एनोड है इसका काम है फोकस करना बीम को, ठीक है। अब हमारी बीम कुछ इस तरह की दिखेगी कि वो पहले यूँ कन्वर्ज यानी कि डाइवर्ज हो रही थी, अब वो इसमें से गुजरने के बाद कन्वर्ज होके on a single point at the fluorescent screen strike कर रहा है। तो हम एक डॉट सा नज़र आ रहा होगा on the cathode ray screen. हमें बेसिकली चाहिए क्या, हमें इस फंक्शन चाहिए AC करंट का, ठीक है। अब हम वो किस तरह से करेंगे उसकी तरफ भी आते हैं। तो बेसिकली हमारे पास जो cathode ray oscilloscope है CRO, उसमें जो ये तीन components हैं जिसमें हमारे पास आता है क्या, हीटिंग फिलामेंट, कैथोड, ग्रिड और ये एनोड्स, ये मिल के बनाते हैं इलेक्ट्रॉन गन। इलेक्ट्रॉन गन आपको पहले भी जब हमने ई बाई एम रेशो का एक्सपेरिमेंट देखा तो उसमें मैंने आपको अपनी लैब का एक्सपेरिमेंट दिखा, तो उसमें वो छोटी सी एक इलेक्ट्रॉन गन लगी होती है, तो उसका स्ट्रक्चर भी यही होता है। बेसिकली इसका मकसद क्या है कि इलेक्ट्रॉन्स एमिट करना ऑन अ सिंगल पॉइंट, ठीक हो गया। तो ये तो आ गई हमारी इलेक्ट्रॉन गन। अब आगे हम क्या चाह रहे हैं, बेसिकली हम इस स्क्रीन पे इस पॉइंट को मूव करना चाह रहे हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हम इसको हॉरिजॉन्टली किस तरह मूव करेंगे। अब हॉरिजॉन्टली इसको मूव करने के लिए हम यूज़ करते हैं एक्स यानी कि हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स। इन प्लेट्स का क्या काम है कि इस बीम को हॉरिजॉन्टली डिस्प्ले करना। अगर मैं इसको यहाँ पे लेके जाना चाहता हूँ सेंटर पॉइंट से, तो मैं इन प्लेट्स की मदद से इनको लेके जा सकता हूँ। ये प्लेट्स खुद तो ज़ाहिर वर्टिकल होती हैं, लेकिन जो ये मोशन प्रोड्यूस कर रही होती है बीम का, वो हमारे पास क्या होता है, हॉरिजॉन्टल होता है। अब ये काम कैसे करती हैं, बेसिकली इलेक्ट्रॉन हमारे पास एक चार्ज पार्टिकल है, तो अगर फॉर एग्जांपल मैं इस साइड पे पॉजिटिव चार्ज ले आता हूँ और इस साइड पे नेगेटिव चार्ज ले आता हूँ, ठीक है, तो ये नेगेटिव यानी कि हमारे पास चार्ज है, तो ये पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होगा और नेगेटिव से रिपेल करेगा, हमारे पास जो बीम है वो हमारे पास इस तरह से यहाँ पे आके स्ट्राइक करेगी। इसी तरह अगर मैं चार्ज इन्वर्स कर देता हूँ और मैं यहाँ पे पॉजिटिव कर देता हूँ और यहाँ पे नेगेटिव कर देता हूँ, तो इस केस में जो हमारी बीम है वो हमारी क्या करेगी, वो जाके इस पॉइंट पे स्ट्राइक करेगी। तो हम बेसिकली यही कर रहे होते हैं कि हम इस पर कभी कभी इसको पॉजिटिव करते हैं, कभी इसको पॉजिटिव करते हैं, तो वो भी हम देख लेते हैं कि हम किस तरह से करते हैं। तो बेसिकली इसकी मदद से हम पूरी हॉरिजॉन्टल लाइन एक ड्रॉ कर सकते हैं with using these electron guns.
किसी भी पॉइंट पे लेके जा सकते हैं। अब अगर मैं आपको दिखाऊं कि CRO काम के बेसिकली बहुत तेज़ी से ये स्वीप कर रही होती है, ठीक है, हॉरिजॉन्टली, जो बेसिकली ये दो प्लेट्स हैं इस बीम को। आपने कॉमनली एक CRO देखा होगा, CRO की एक एग्जांपल आपके घरों में भी किसी टाइम पे मौजूद थी, जो कि हमारे ओल्ड स्कूल टीवीज़ होते थे, बड़े बड़े टीवीज़, वो भी CROs ही होते थे, ठीक है। तो अगर मैं दिखाऊं कि CRO में जो हॉरिजॉन्टल स्वीपिंग होती है उसकी स्पीड क्या है, तो फॉर एग्जांपल आपको मैं ये वीडियो दिखाने लगा हूँ। इस वीडियो आपका जो नॉर्मल कैमरा होता है वो जो वीडियो रिकॉर्ड करता है वो एट थर्टी एफ पी एस करता है। इस वक्त जो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, ये रिकॉर्ड इस वक्त हो रही है three hundred eighty hundred thousand F P S, ठीक है। इसका फ्रेम रेट इतना ज़्यादा है। तो अगर आप देखो तो आप इधर देख सकते हो बेसिकली हमारे पास कितनी, इतने ज़्यादा फ्रेम्स पर सेकंड रिकॉर्ड करने के बावजूद हमारे पास कितनी स्पीड से ये स्वीप कर रही है। अब यहाँ पे एक चीज़ चेंज है, हमारे पास जो CR होती है उसमें कॉन्टीन्यूसली वो एक ही लाइन में मूव करते हैं, लेकिन यहाँ पे एक लाइन ये लगी, फिर उस अगली लाइन उससे नीचे, फिर अगली लाइन उससे नीचे। तो टीवी थोड़ा सा इस CRO से डिफरेंट होता है। वो डिफरेंट क्यों होता है, बेसिकली ये लाइन नीचे क्यों होता है वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो बेसिकली हमारी जो CRO है ये इतनी तेज़ी के साथ मूव कर रही होती है, तो जब ये इतनी स्पीड से मूव कर रही है तो हमें जो एक पॉइंट है वो हमें इल्यूजन नज़र आता है कि वो बेसिकली एक स्ट्रेट लाइन है। फॉर एग्जांपल अगर आप मेरी ये वीडियो भी देख रहे हो इस वक्त, तो ये वीडियो भी हमारे पास तकरीबन आपको जो रिसीव हो रही है वो सिक्सटी एफ पी एस पे हो रही है, ठीक है। तो आपको लग रहा है कि मैं एक कॉन्टीन्यूस मोशन में हूँ, आप एक कॉन्टीन्यूस मोशन देख रहे हो, जबकि आप एक सेकंड में सिक्सटी पिक्चर्स स्टिल इमेजेस देख रहे हो, तो आपको ये परसेप्शन लग रही है कि ये एक मूविंग या एक आप मोशन देख रहे हो। तो इसी तरह जो स्वीपिंग हो रही होती है ये बेसिकली पॉइंट मूव कर रहा होता है, लेकिन हमें ये परसीव होता है कि एक स्ट्रेट लाइन हमने ड्रॉ कर ली है। तो बेसिकली ये स्वीपिंग होती कैसे है, और इसी स्वीपिंग की वजह से जो हमारे पास जो वोल्टेज है इसको हम स्वीपिंग वोल्टेज भी कहते हैं। तो हमारे पास स्वीपिंग वोल्टेज बेसिकली एक्ट किस तरह से करता है, फॉर एग्जांपल अगर मैं चाहता हूँ कि मैं यहाँ पे इस लेज़र पॉइंट को लाऊँ, ठीक है, तो यहाँ पे लाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे नेगेटिव वोल्टेज देना पड़ेगा। नेगेटिव से मुराद यह है कि मैं यहाँ पे सॉरी यहाँ पे नेगेटिव दूंगा, ठीक है, यहाँ पे पॉजिटिव दूंगा, तो इसको मैं नेगेटिव वोल्टेज कह रहा हूँ। तो अगर मैं नेगेटिव वोल्टेज दूंगा तो मेरा पॉइंट क्या करेगा, वो यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, ठीक हो गया। तो अगर मैं negative voltage with respect to time zero कर रहा हूँ तो मेरे पास बेसिकली जो पॉइंट है ये क्या कर रहा है, ये यहाँ पे यूँ मूव कर रहा है। अब मैं मजीद आगे मूव करना चाहता हूँ तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको मजीद अब ज़ीरो से पॉजिटिव एक्सट्रीम की तरफ लेके जाना पड़ेगा। तो बेसिकली मैं इसको लीनियर, ये आपको स्ट्रेट लाइन इस तरह इसलिए मिल रही है कि जो बेसिकली ये हमारे पास पॉइंट मूव कर रहा होता है ये with a constant velocity move कर रहा होता है, ये यूनिफॉर्म मोशन होता है इसका, ठीक है। तो इसकी वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही, तो हमारे पास बेसिकली जो आपको ये स्ट्रेट लाइन नजर आ रही है, तो अगर हम इसका response on the fluorescent screen देखें तो हमारे पास चार्ज कुछ या जो हमारी लेज़र लाइट थी वो हमारे पास इस तरह से मूव कर रही थी। तो अब उसके बाद मैं दोबारा से यहाँ से यूँ जाना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, ठक से वोल्टेज को दोबारा से नेगेटिव करूँगा इंस्टेंटेनियसली, बहुत शॉर्ट टाइम में, फ़ौरन से मेरा यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा और उसके बाद मैं दोबारा से मूव करने लग जाऊँगा, दोबारा से मैं यहाँ पे आऊँगा, दोबारा से मैं मूव करने लग जाऊँगा, ठीक है, दोबारा से मैं इंस्टेंटेनियसली यहाँ पे आऊँगा, दोबारा से मैं मूव करने लग जाऊँगा। तो बेसिकली हम हमारे पास जो कंट्रोलेबल चीज़ होती है इन अ CRO, वो हमारे पास क्या होता है कि हम इसका स्वीपिंग टाइम कंट्रोल कर सकते हैं, कि हम ये कंट्रोल कर सकते हैं कि जो बीम है उसको फ्रॉम लेफ्ट टू राइट जाने में कितना टाइम लगेगा, उसे हम कहते हैं टाइम पीरियड, ठीक है। हम बेसिकली इसकी फ्रीक्वेंसी कंट्रोल कर सकते हैं। तो हमारे पास फ्रीक्वेंसी अगर हम कंट्रोल कर सकते हैं तो फ्रीक्वेंसी हमारे पास क्या है, वन ओवर एफ हमारे पास is equals to time period होता है। तो अगर हम फ्रीक्वेंसी कंट्रोल कर रहे हैं तो इसका मतलब हम टाइम पीरियड ही कंट्रोल कर रहे हैं। हमारे पास बेसिकली CRO के ऊपर ना छोटी छोटी नॉब्स लगी होती हैं, तो उनमें से एक नॉब का ये फंक्शन होता है कि हम स्वीपिंग जो वोल्टेज है जो हमारे पास अलोंग दी हमारे पास हॉरिजॉन्टल प्लेट्स डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स आ रहा है, हम उस वोल्टेज को की फ्रिक्वेंसी हम चेंज कर सकते हैं, तो इसलिए इसको स्वीपिंग वोल्टेज भी कहा जाता है। अब हमने हॉरिजॉन्टली तो उसको मूव कर लिया, अब हम वर्टिकली मूव करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए हम वर्टिकल डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स लगाते हैं। अब जो फॉर एग्जांपल हमने करंट जिसका फंक्शन मालूम करना है, ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे देखो तो बेसिकली आपने ये जो दो टर्मिनल्स कनेक्ट किए हैं ये अक्रॉस दी आपने AC सोर्स किए हैं। अगर आप यहाँ पे देखो तो आपने ये जो दो टर्मिनल्स कनेक्ट किए हैं अक्रॉस दी AC सोर्स किए हैं। तो इसी तरह ये बेसिकली दो टर्मिनल्स किसके हैं, ये horizontal sorry vertical deflecting plates के टर्मिनल्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमारे पास जो ये फॉर एग्जांपल ये हमारा एक AC करंट है, ठीक है, हमने इसका एक एंड इस पॉइंट के साथ कनेक्ट करना है, दूसरा एंड इस पॉइंट के साथ कनेक्ट करना है, ठीक हो गया। अब हमारे पास AC करंट का एक्चुअल फंक्शन क्या होता है, ठीक है, हम देखेंगे कि हम इसको उसके रिस्पॉन्स में हमें ग्रीन स्क्रीन पे क्या मिलेगा, फ्लोरेसेंट स्क्रीन पे, ठीक है। बेसिकली हमारे पास जो फंक्शन है वो इसका ये साइनोसाइडल वेव होती है, ठीक है। तो जब वो जीरो पे है इसका मतलब है कोई डिफ्लेक्शन नहीं है। जब वो पॉजिटिव पी की तरफ गई यहाँ पे आई तो हमारे पास जो ये पॉइंट था बेसिकली हमारे पास यहाँ से यहाँ पे मूव कर जाएगा, आगे दोबारा यहाँ से ये जीरो पे आई तो हमारे पास ये पॉइंट यहाँ से दोबारा अनडिफ्लेक्टेड यानी कि सेंटर पे आ जाएगा। उसके बाद हम नेगेटिव की तरफ गए तो इसका मतलब हम यहाँ पे नीचे की तरफ गए, तो ये बेसिकली रिपीट होता जाएगा, ठीक है। जो एक साइकिल है इसका कंप्लीट होगा वो बेसिकली इसका जब इस वे में हम यहाँ से लेके यहाँ तक आएंगे तो बेसिकली यहाँ पे जो हमारे पास बीम है, लेज़र बीम या इलेक्ट्रॉन बीम, वो क्या करेगी, वो यहाँ से लेके वो भी अपना एक साइकिल कंप्लीट करेगी। तो बेसिकली जब हम इन दोनों हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल मोशंस को कंबाइन करते हैं तो हमारे पास बेसिकली क्या होता है, हमारे पास साइनोसाइडल फंक्शन जो कि हम प्लॉट करना चाह रहे थे वो हमें मिल जाता है ऑन दी स्क्रीन. अब उसमें एक दो छोटी मोटी चीज़ें हैं जिनको हमने एडजस्ट करना होता है। वो एडजस्टमेंट क्या करनी होती है बेसिकली, ये आपके सामने एक एनिमेशन है जहाँ पे दोनों आपको प्लेट्स इन एक्शन नज़र आ रही हैं और आपको नज़र आ रहा है कि किस तरह से हमारे पास उसका फंक्शन ड्रॉ होता है। <clears throat> अच्छा, अब हमारे पास फॉर एग्जांपल ये फ्रंट ऑफ द स्क्रीन है, इस स्क्रीन को हम देख रहे हैं।
हमारे पास सिर्फ कंट्रोल में क्या चीज़ होती है, वो होती है frequency of the sweeping current, हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो आपको ये करंट ग्रीन नज़र आ रही है बेसिकली स्वीपिंग वोल्टेज है, और जो आपको ये साइनोसाइडल नज़र आ रही है ये आपके पास क्या है, ये आपके पास वो फंक्शन है जो कि हम ड्रॉ करना चाह रहे हैं यहाँ पे। तो वो हमने इसकी इनपुट्स में दिया, इनपुट्स हम ऑन दी वाई प्लेट्स देते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस सिनेरियो के लिए, अभी हमने फ्रिक्वेंसी ये रखी हुई है, फॉर एग्जाम्पल हम सिर्फ जो ये ग्रीन वेव्स है इसकी फ्रिक्वेंसी को चेंज कर सकते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल अगर ये कोई रैंडम फ्रिक्वेंसी है तो उस पर जो हमें स्क्रीन पे नजर आएगा वो एक वेव के लिए कुछ इस तरह से आएगा, फिर नेक्स्ट वेव जो है वो हमारे पास इस तरह से आएगी, उससे नेक्स्ट हमारे पास इस तरह हमारे पास एक कचरा सा आ जाएगा, ठीक है। तो हमें नॉइस नज़र आएगी ऑन दी स्क्रीन, हमें कोई वैल्यू, हमें कोई फंक्शन नहीं नज़र आ रहा होगा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि हमारे पास जो हर एक वेव है वो पिछली वेव के ऊपर ओवरलैप नहीं कर रही। ओवरलैप से क्या मुराद है, ये वेव यहाँ पे ख़त्म हुई है, जो नेक्स्ट वेव है वो भी इसी के ऊपर नक्शे कदम पे चले, ठीक है, उस बिल्कुल एग्जैक्ट ऊपर हो, मैंने इसे ड्रॉ नहीं किया, इसलिए हमारे पास एग्जैक्ट ऊपर हो। अब एग्जैक्ट ऊपर होने के लिए हमें क्या चाहिए कि ये जिस पॉइंट पे एंड हो रही है ना, स्टार्ट भी यहाँ पे अगली वेव उसी पॉइंट पे होती है। तो हम बेसिकली ये चाहते हैं कि ये जिस पॉइंट पे एंड हो अगली वेव स्टार्ट भी उसी पॉइंट से हो। तो अब ये बेसिकली स्टार्ट यहाँ से हो रही है, तो बेसिकली अगर हम चाह रहे हैं कि ये वेव यहाँ पे बेसिकली हम चाह रहे हैं कि ये पॉइंट यहाँ पे जाके वेव एंड हो, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम स्वीपिंग वोल्टेज को चेंज करेंगे। हम स्वीपिंग वोल्टेज को चेंज करके जब हम ये स्वीपिंग वोल्टेज होगा, स्वीपिंग वोल्टेज की अगर हम फ्रीक्वेंसी देखें या टाइम पीरियड देखें तो बेसिकली अगर हम एक वेव का ही एक कंप्लीट वेवलेंथ देखें तो ये हमारे पास एक कंप्लीट वेवलेंथ है। लेकिन अगर हम इसी के साथ देखें हमारे पास जो स्वीपिंग वोल्टेज है इसकी भी वेवलेंथ यहाँ पे कंप्लीट हो रही है, ठीक है। वेवलेंथ एक जैसी, तो इसका मतलब है कि इन दोनों की फ्रीक्वेंसी भी सेम है, ठीक है। तो जब हमारे पास इन दोनों वोल्टेजेस की फ्रीक्वेंसी सेम हो जाएगी, अब हमें पता तो नहीं है सेम कब होगी, इसलिए हम उसके साथ कह लो कि हिट एंड ट्रायल कर रहे होते हैं, हम उसको रैंडमली चेंज कर रहे होते हैं और हमें नजर आता है कि हम इस डायरेक्शन में जा रहे हैं तो हमारी नॉइस कम हो रही है, हम मजीद करते जाते हैं, मजीद कम होती जाती है और एक पॉइंट रीच होता है कि हमें एक स्टैटिक वेव नज़र आ जाती है। तो बेसिकली जब वो स्टैटिक वेव नज़र आती है तो हम उसकी फ्रिक्वेंसी नोट कर लेते हैं जो भी स्वीपिंग वोल्टेज की होती है। तो हम कह देते हैं कि अगर हमें एक वेव नज़र आ रही है तो इसका मतलब है कि जो हमारी करंट फ्रिक्वेंसी है वही किसके इक्वल है, फ्रिक्वेंसी ऑफ द इनपुट के इक्वल है। लेकिन फॉर एग्जाम्पल अगर सपोज करो हमें दो स्वीपिंग यानी कि दो वेव्स, दो वेव लेंथ्स नजर आ रही हैं, यानी कि टोटल वेव लेंथ अगर इसकी देखें ये two times of the wavelength है। तो अगर हमें ये नजर आ रहा है तो इसका क्या मतलब है कि हमारा जो करंट स्वीपिंग वोल्टेज है वो क्या है, तो ये बेसिकली हमें इस पॉइंट पे मिलेगा। तो इसका ये मतलब है कि जो हमारा फ्रीक्वेंसी ऑफ दी एक्स है और जो हमारे पास फ्रीक्वेंसी ऑफ दी कह लो कि वाई है, जो हमारे पास फ्रीक्वेंसी ऑफ दी एक्स है वो two times of the frequency of the Y है। तो हमें जितनी ज़्यादा वेवलेंथ्स यहाँ पे नजर आएंगी उसका मतलब है कि जो हमने स्वीपिंग वोल्टेज की वोल्टेज सेट की हुई है वो बेसिकली हमारे पास, यानी कि फॉर एग्जाम्पल अगर इधर दो नजर आ रही हैं तो इसका मतलब है कि जो हमारी फ्रीक्वेंसी ऑफ दी है two times of the frequency of the input है, ठीक है। तो वहाँ से भी हम इस टू को यहाँ पे ला के डिवाइड कर दें तो हमारे पास इनपुट की फ्रीक्वेंसी आ जाएगी। उसके अलावा हम क्या देख सकते हैं, उसके अलावा हम इसकी पीक वोल्टेज देख सकते हैं कि इसकी पीक वोल्टेज क्या जो भी हमने इनपुट दी है।
और हम किसी भी इंस्टेंट पे इसकी वोल्टेज की वैल्यू मेजर कर सकते हैं। तो CRO का बेसिकली मकसद ये होता है कि हमें एक तो फ्रीक्वेंसी पता चले जो भी हमारा इनपुट फंक्शन है, दूसरा हमें उसकी वेवलेंथ पता चले और उसकी पीक वैल्यू पता चले। तो ये दो तीन चीज़ें होती हैं जो कि हम CRO की मदद से ईजीली कैलकुलेट कर सकते हैं।